हेलो दोस्तों आपका मेरे चैनल पर बहुत बहुत श्वागत है आज मैंने बनाया है ये चौकोर डोर्मेट की एक कली इसे बनाया है मैंने आज देखिए चौकोर डोर्मेट की कली ऐसे ही बनाते हैं इससे चौकोर डोर्मेट बनके पूरा होगा तो इसे बनाना बहुत ही आशान है मैंने पहले 20 फंदे जाले हुए थे और एक एक करके सबीयों को छोड़ा था यहां तक फिर यहां से एक एक करके मैंने यह तरीके से बढ़ाई है एक कली बना कर पूरी किये अगर आप मेरे चैनल पर नूँ हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सस्क्राइब करें वीडियो को लाइक करें सियर करें, कमेंट करें तो चलिए इसे बनाना इस्टाइट करते हैं आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ चौकोर डूरमेट की डिजाइन देखिए किस तरीके से चौकोर डूरमेट बनाते हैं आज मैं आपको बताती हूँ सबसे पहले हम क्या करेंगे अपने फंदे डालेंगे तो देखिए नौट लगा लिए हैं मैंने अब इसमें फंदे डालेंगे इस तरीके से इसमें हम 20 फंदे डार लेंगे अगर आप बहुत बड़ा बनाना चाहती हैं तो 30 या 40 या 50 फंदे डार लें 50 फंदों का 40 फंदा को काफी बड़ा हो जाता है मैं 20 फंदे का ही डोर मेट आपको बना कर दिखाऊंगी देखिए कितने फंदे हो गए मैं आपको बताती हूँ एक, दो, तीन, चार, पांच, चार, साथ, आठ, नो, दस, 11, 12, 13, 14, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 देखिए मैंने ये 20 फंदे डार लिए हैं आपको दिख रहे होंगे तो अब क्या करेंगे एक रो हम साधा लगाएंगे इसमें इस तरीके से अपनी अपनी तरफ लगाएंगे कोई फंदा गठाएंगे नहीं कोई बढ़ाएंगे नहीं सरफ ऐसे ही एक साधा रो लगाएंगे तो पहरे लगा लेती हैं फिर मैं आपको दिखाती हूँ तो देखिए मैंने एक रो लगा ली है आपको दीख रही होगी अप क्या करेंगे इधरकी सैट से इस फंदे को हम उतारेंगे और दूसरे फंदे से बनाना इस्टेट करेंगे और इधरकी सैट में एक फंदा छोड़ेंगे सिर्फ एक-एक फंदा छोड़ते जाएंगे मैं आपको बताती हूँ बस अभी इस तरीके से और एंड तक छोड़ने हैं देखिए यह मेरे दूसरी रो लग गई है दूसरी रो से मैंने एक फंदा छोड़ना यह देखिए एक फंदा छोड़ दिया मैंने अब यहीं से धागे को अपनी तरफ कर लेंगे यह देखिए मैंने धागा अपनी तरफ कर लिया अब यहां से हम बनाएंगे यहां तक हम यहां तक यहां से यहां तक सभी फंदों को एक एक बना लेंग यानि चोड़ते हुए बना लेते हैं फिर मैं आपको दिखाती हूँ देखिए मैंने यहां से यहां तक आपको दिख रहे होंगे मैंने सभी फंदों को एक एक करके छोड़ा हुआ है यानि मैंने आदी कली बना ली है आदी कली हम कैसे बनाएंगे मैं आपको बताती हूँ इस वाले फंदे को हम उतारेंगे दूसरा फंदा बनाएंगे ऐसे दूसरे फंदे से हम क्या करेंगे देखो यहीं से अपने धागे को इस वाले को इस तरीके से अपनी तरफ करेंगे यहीं से इन दोनों फंदों को फिर से बनाएंगे देखिए इस वाले फंदे को हम सीधा लेंगे सीधा लेने से क्या होता है मैं आपको बता देती हूं देखिए ये किनारी हमारी से आ रहे है इस तरीके से किनारी आती है फिर से इस फंदे को उतारेंगे अब हम देखिए पहले मैंने दो फंदे लिये थे अब हम तीन फंदे लेंगे इस तरीके से ये मैंने तीन फं फंदे को हम सीधा ही लेंगे अब मैं बताती हूं आपको अब हमारे ये चार फंदे हो गई हैं देखिए चौते फंदे पर यानि गैफ है इसमें सो क्या करना पड़ेगा हमें ये फंदा उता रहेंगे दूसरा फंदा लेंगे और तीसरा फंदा लेंगे चौते फंदे पर देखिए गैफ है तो इसमें से कोई भी फंदा हम उठा लेंगे देखिए ये मैंने फंदा उठाया और दूसरे फंदे के साथ साथ ही साथ मैंने गठा दिया एक फंदा रह गया यहीं से अपने धागे को इस तरीके से मूड लेंगे अपनी तरफ और यहां फंदे को हम सीधा ही लेंगे देखिए इसे हमारी मोड हो गई ना इसमें यह चोकोर बनके तयार होगा अपनी आप इसमें गिब्बे में मोड आ जाएगी एक बार मैं आपको फिर से बताती हूं बस देखिए यहां पे इतना गैफ है तो हम कोई साभी फंदा उठा में इस तरीके से और दूसरे फंदे के साथ गठा देंगे तो इसी तरीके से सभी इन यानी सभी फंदों को ऐसे ही हम बना लेते हैं फिर में आपको दिखाती हूं से इसी तरीके से अभी मैंने आपको बताया था आज मैंने बनाया है यह चौकोर डॉर्मेट की एक कली इसे बनाया है मैंने आज देखिए चौकोर डॉर्मेट की कली ऐसे ही बनाते हैं इससे चौकोर डॉर्मेट बनके पूरा होगा तो इसे बनाना बहुत ही आशान है मैंने पहले 20 फंदे डाले हुए थे और एक एक करके सवियों को छोड़ा था यहां तक फिर यहां से एक एक करके मैंने यह तरीके से बढ़ाई है एक कली बना कर पूरी किये अगर आप मेरे चैनल पर नूँ हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सस्क्राइब करें वीडियो को लाइक करें सियर करें, कमेंट करें अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आए तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें चैनल को सस्क्राइब करें कमेंट करें, दोस्तों साथ सियर करें तो फिर मिलेंगे नेच्ट वीडियो कसा तब तक करें बाइबाइबाइब